हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ Slep Drop के बारे में। आज हम बात करेंगे कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसे कब एवं कैसे इस्तेमाल करनी चाहिए, इसके इस्तेमाल के दौरान कौन-कौन से सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए, यह शरीर में किस प्रकार से काम करता है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। तो चलिए आज हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, तो बने रहें हमारे इस चैनल पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कर दें ताकि हम आपके लिए इसी प्रकार की और वीडियो लेकर आते रहें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपनी के बारे में। तो इसे बेनो सेल्यूड केयर कंपनी ने बनाती है, जो अच्छी कंपनी है। और अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि इसमें कौन-कौन से कंटेंट मिले हुए हैं। तो इसमें मुख्य रूप से ट्राइक्लोफॉस सोडियम 500 सौ एम जी मिला हुआ है। और अब बात करते हैं इसके एम आर पी के बारे में। तो इसका एम आर पी सत्तर रुपया है, जो पंद्रह एम एल के क्वांटिटी में आता है। और इसमें एक ड्रॉप और एक ड्रॉपर दिया हुआ रहता है, जो अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए डोज में इस ड्रॉपर से बच्चे को देना रहता है। और अब बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में कि इसे किन किन बीमारियों में इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका मुख्य इस्तेमाल अनिद्रा और नींद न आने के इलाज में दिया जाता है। अनिद्रा एक सामान्य नींद का विकार है, जिसमें रात में नींद आने या सोने में कठिनाई होती है। यह नींद की गुणवत्ता में सुधार करता है और कभी-कभी बच्चे अधिक रोने लगते हैं तो उस स्थिति उस स्थिति में भी दिया जाता है। और अब बात करते हैं कि इसे कब एवं कैसे सेवन करनी चाहिए। तो इसे भोजन के पहले या बाद में दिया जा सकता है। Slep Drop की खुराक आपके बच्चे की स्वास्थ्य समस्या और इलाज के प्रतिक्रिया पर निर्भर करेगी। चूँकि Slep Drop कई घंटों तक शरीर में एक्टिव रहता है, इसलिए आपका बच्चा अगले दिन भी सुस्ती का अनुभव कर सकता है। इस दवा का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें, क्योंकि आपके डॉक्टर बच्चे की स्थिति एवं बॉडी वेट के हिसाब से दवा का सही खुराक निर्धारित करते हैं। और अब बात करते हैं कि इस दवा के इस्तेमाल के दौरान कौन-कौन से सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए। तो इस दवा के इस्तेमाल के दौरान अगर आपके बच्चे को स्वास्थ्य संबंधी कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को अवश्य बताएं और उन सभी दवाओं के बारे में भी बताएं जो आप पहले से अपने बच्चे को दे रहे हैं।
यह दवा आमतौर पर कुछ समय के लिए उपयोग के लिए उपयुक्त है। अधिक खुराक और लंबे समय तक इसका उपयोग न करें, क्योंकि इस दवा पर निर्भरता हो सकती है। और अब बात करते हैं कि शरीर में किस प्रकार से काम करता है। तो Slep Drop हिप्नोटिक है। यह शरीर में एक्टिव यौगिक में परिवर्तित हो जाता है, जो मस्तिष्क में सुस्ती पैदा करने का काम करता है। यह सोने में लगने वाले समय को कम करता है और नींद की अवधि को बढ़ाता है। और अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर इस दवा को सही तरीके एवं सही खुराक में लिया जाए तो इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखे जाते हैं, जैसे सुस्ती आना, मस्तिष्क एवं शारीरिक गतिविधियों के तालमेल में दिक्कत इत्यादि इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।